Hello everyone this is Amisha आप देख रहे हैं आपके अपने YouTube channel study everyday में। आप सबों का हार्दिक स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स आज दिल्ली सल्तनत से बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आई हूँ, गुलाम वंश, जिसको हम लोग बोलते हैं दास वंश भी और ममलू वंश के नाम से भी हम लोग जानते हैं। तो फ्रेंड्स ये सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। यहाँ से सिर्फ एसएससी से क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं, यहाँ पर एसएससी से लेकर यूपीएससी तक में दिल्ली सल्तनत से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये सल्तनत काल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, गुलाम वंश बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो हम लोग एक क्वेश्चन को देखते हैं कैसे यूपीएससी और एसएससी में क्वेश्चन बनते हैं यहाँ से। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, देखिए हम लोग गुलाम वंश स्टार्ट कर रहे हैं। गुलाम वंश का स्टार्टिंग हुआ था बारह सौ छः में और अंतिम हुआ था बारह सौ नब्बे में। तो ये आप डेट याद रखेंगे। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, गुलाम वंश का संस्थापक कौन थे? तो कुतुबुद्दीन ऐबक थे। गुलाम वंश के संस्थापक यहाँ से क्वेश्चन एसएससी में तीन चार बार पूछ चुके हैं, यूपीएससी में भी दो तीन बार पूछ चुके हैं। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। लेते हैं हम लोग अपना अगला क्वेश्चन, गुलाम वंश के शासक कौन थे? थोड़ा थोड़ा क्वेश्चन चेंज है। कुतुबुद्दीन ऐबक थे। गुलाम वंश के शासक कौन थे? तो कुतुबुद्दीन ऐबक थे। हमारा थर्ड क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत का कौन सा सुल्तान लाख बख्श के नाम से जाना जाता है? तो फ्रेंड्स दिल्ली सल्तनत में बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो याद करने याद करने लायक है, लेकिन एग्जाम में जाकर भूल जाते हैं। तो यहाँ इसके लिए मैं एक छोटा सा ट्रिक आपको दूंगी कि लाख बख्श के नाम से किसे जाना जाता है। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं, कुतुबुद्दीन ऐबक लाखों में एक है। सल, सल्तनत शासक जो थे कुतुबुद्दीन ऐबक, वो लाखों में एक थे, मीन्स लाख बख्श के नाम से जाने जाते हैं। तो आई आई होप ये ट्रिक आपको ज़रूर समझ में आया होगा फ्रेंड्स। तो आप इस ट्रिक के माध्यम से याद कर सकते हैं इस क्वेश्चन को। बढ़ते हैं हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की ओर। ढाई दिन का झोपड़ा, ढाई दिन का झोपड़ी क्या था? तो ढाई दिन की झोपड़ी मस्जिद था। तो ये कहाँ बनवाया गया था ये मस्जिद? तो ये मस्जिद आगरा में बनवाया गया था। तो लेते हैं हम लोग अपना अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध कुतुब मीनार के निर्माण में योगदान नहीं दिया था? तो यहाँ क्वेश्चन पूछा जा रहा नहीं दिया था। आप एग्जाम में ये गलती नहीं करेंगे कि क्वेश्चन अगर जब देता है उसमें नहीं देता है तो ज़रूर टिक कर लेना चाहिए, दो तीन बार अंडरलाइन कर लेना चाहिए कि हम लोग को ध्यान में रहे कि पूछा जा रहा है कि नहीं, नहीं बोला जा रहा है इसमें, और हम लोग हाँ बोल के टिक मार देते हैं और गलती हो जाता है। तो ये माइनर मिस्टेक आप नहीं करेंगे। तो देखिए कौन नहीं दिया था, तो गयासुद्दीन तुगलक ने कुतुब मीनार के निर्माण में योगदान नहीं दिया था। तो बढ़ते हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की ओर।
कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी कहाँ थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी लाहौर में थी। सेवेंथ नंबर क्वेश्चन है हमारा, सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु कैसे हुई थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक चौगान खेलने में माहिर थे। चौगान जो घोड़े पे बैठकर और डंडा से जो खेला जाता है, बॉल मारा जाता है, उसको बोलते हैं, पहले बोला जाता था चौगान और पोलो के नाम से आप जान सकते हैं। तो कुतुबुद्दीन ऐबक वहाँ से घोड़े से गिरकर इनकी मृत्यु हो गई थी। तो हमारा आठवां नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने दिल्ली को सल्तनत की राजधानी के रूप में स्थापित किया था? तो इल्तुतमिश ने। जैसे कि कुतुबुद्दीन ऐबक थे तो उन्होंने अपना राजधानी लाहौर में बनाया था, लेकिन इल्तुतमिश जैसे ही आए थे उन्होंने अपना राजधानी चेंज करके उन्होंने दिल्ली में बनाया। तो देखिए, मैं आपको यहाँ से छोटा सा एक रिलेशन बताना चाहती हूँ कि इन लोग के बीच में किस टाइप का रिलेशन था। कुतुबुद्दीन ऐबक के दामाद थे इल्तुतमिश। कुतुबुद्दीन ऐबक के दामाद थे इल्तुतमिश और इल्तुतमिश की बेटी थी रजिया सुल्तान। इल्तुतमिश की बेटी थी रजिया सुल्तान और इल्तुतमिश के एक बेटे भी थे जिनका नाम है रुमुद्दीन फिरोज। तो आप लोग ये नाम लिख लेंगे कि, कि इनका किस टाइप का रिलेशन था इस सल्तनत काल में। तो यहाँ से भी कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो हमारा नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है, दिल्ली का प्रथम मुस्लिम शासक कौन था? तो मुस्लिम शासक, यहाँ मुस्लिम पूछा जा रहा है और कुतुबुद्दीन ऐबक थे तुर्क मुसलमान, यहाँ सिर्फ मुस्लिम पूछा जा रहा है, तो इल्तुतमिश थे। दस नंबर क्वेश्चन है, गुलामों का गुलाम किसे कहा जाता है? तो इल्तुतमिश को गुलामों का गुलाम कहा जाता है। तो बढ़ते हैं हम लोग अपने इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से कौन मध्यकालीन भारत की महिला शासक थी? देखिए, मैंने आपसे अभी डिस्कशन किया कि इल्तुतमिश की बेटी थी रजिया सुल्तान, तो उन्हीं शासक का नाम आ गया। देखिए, निम्नलिखित में से कौन मध्यकालीन भारत की महिला शासक थी? तो महिला शासक थी रजिया सुल्तान, जो कि इल्तुतमिश की बेटी थी। इल्तुतमिश के एक बेटे का और नाम था रुमुद्दीन फिरोज। तो फ्रेंड्स, आप लोग ये रिलेशन जरूर याद रखेंगे कि इसमें किसके कौन क्या लगते हैं, यहाँ से भी कभी क्वेश्चन बन सकते हैं। हमारा ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन है, इल्तुतमिश ने बिहार में अपना प्रथम सूबेदार नियुक्त किया था। तो मलिक जानी। इल्तुतमिश ने बिहार में अपना प्रथम सूबेदार नियुक्त किया था मलिक जानी को। हमारा थर्टीन नंबर क्वेश्चन है, चंगेज़ खां। चंगेज़ खां का मूल नाम क्या था? तो तैमुचिन नाम था चंगेज़ खां का मूल नाम। हमारा फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है, चंगेज़ खां के अधीन मंगोलों ने भारत पर आक्रमण किया था। देखिए फोर्टीन नंबर क्वेश्चन, चंगेज़ खां के अधीन मंगोलों ने भारत पर आक्रमण किया था, तो किसके शासनकाल में चंगेज़ खां चंगेज खां के अधीन मंगोलों ने भारत पर आक्रमण किया था। तो इल्तुतमिश का उस टाइम समय चल रहा था, तो उनके शासन में मंगोलों ने भारत पर आक्रमण किया था। ये क्वेश्चन कम से कम तीन से चार बार यूपीएससी में सब मिलाकर एस एसएससी और यूपीएससी में ये क्वेश्चन दो तीन बार पूछे गए हैं फ्रेंड्स। तो हमारा फिफ्टींथ नंबर क्वेश्चन है, किस दिल्ली के, किस दिल्ली के सुल्तान ने रक्त एवं लोह की नीति अपनाई थी? तो रक्त और लोह की नीति अपनाई थी बलबन। रक्त और लोह की नीति अपनाई थी बलबन ने। हमारा सिक्सटी नंबर क्वेश्चन है, अपनी शक्ति को समेकित करने के बाद बलबन ने उपाधि धारण की थी, तो किसकी उपाधि धारण की थी? तो जिल्ले इलाही की उपाधि बलबन ने धारण की थी। ये क्वेश्चन पिछले साल यूपी पीसीएस में पूछा गया था और फिफ्टींथ नंबर क्वेश्चन ये आईएएस में पूछा गया था 2001 में और सेवनटीन नंबर क्वेश्चन ये 2005 के आईएएस में ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो फ्रेंड्स आप लोग ध्यान देंगे। हमारा अंतिम क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने नौरोज, नौरोज एक प्रथा है, त्यौहार है, उसका आरंभ किसने किया था? तो बलबन ने किया था। तो फ्रेंड्स आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं आप लोगों के लिए एजुकेशनल इंफॉर्मेशनल बहुत सारे वीडियो लेकर आऊँगी। तब तक के लिए thank you so much for watching this video.